नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका sonpalkirasoi में। और आज हम बनाने वाले हैं मोदक। जैसे कि आपको पता है कि Ganesh chaturthi आ चुकी है और गणेश जी को चढ़ाने के लिए कुछ न कुछ अलग-अलग रेसिपीज हमें चाहिए। तो हमने यहाँ पे बनाए हैं तीन तरह के मोदक। रेसिपी एक ही है लेकिन उसमें तीन फ्लेवर हम कैसे देंगे, कैसे ये बनाएंगे, इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी। तो एक बार मैं आपको फिर से जूम करके दिखा देती हूँ कि मोदक कैसे दिखाई दे रहे हैं। तो बहुत ही अच्छी शेप्स आई हैं इनकी और मैं आपको बिना मोल्ड के मोदक भी दिखाऊंगी। तो यहाँ पे मैंने लगभग ले लिया है वन फोर्थ कप दूध और लगभग एक कप Milk powder. तो इसे यहाँ पे हम अच्छे से मिक्स कर रहे हैं ताकि यहाँ पे कोई भी गुठलियाँ या लम्स ना रह जाएं और हमारा जो मिक्सचर है अच्छे से मिक्स हो जाए, एकदम प्लेन हो जाए, स्मूथ हो जाए। क्योंकि हम इसमें जब इसे पकाने लगेंगे गैस पे, इसे डायरेक्ट अगर गैस पे आप पकाएंगे तो इसमें गुठलियाँ पड़ने का डर रहेगा। तो अभी यहाँ पे क्या कर रहे हैं, बिना गैस के हम इसे अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे ताकि इसमें एक भी गुठली ना रह जाए। अगर आपको लग रहा है कि थोड़ा Milk powder और डालना है या थोड़ा मिल्क और डालना है तो मिल्क थोड़ा और ऐड कर सकते हैं। तो लगभग डेढ़ कप के करीब हमने यहाँ पे Milk powder लिया है और आधा कप हमने दूध यूज़ किया है। तो आप देख रहे हैं बस एक सार हो चुका है लगभग, बस ऐसा ही मिक्स करना है। ऐसा मिक्स करने के बाद आप देख रहे हैं बिल्कुल भी गुठलियाँ इसमें नहीं रही हैं। तो बस अब इसे हमने रख दिया है गैस पे और बाकी का जो बचा हुआ दूध था आधे कप में से वो भी हमने इसमें मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं यहाँ डाल रही हूँ लगभग वन फोर्थ कप घी। तो यहाँ पे मैंने गाय का घी यूज किया है, आप कोई भी घी यूज कर सकते हैं। और लगभग आधा कटोरी मैंने एकदम पिसी हुई शुगर जो होती है वो यूज की है, आप कैस्टर शुगर भी यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि जो आपने पैन लिया है उसके तले पे बिल्कुल भी चिपके ना ये मिक्सचर। अच्छे से इसे आप मिक्स करते रहें और हल्का हल्का चलाते रहें। और आंच जो हमें रखनी है वो लो टू मीडियम रखनी है। अगर आप इसे फुल पे रखेंगे तो इसके चिपकने का डर बहुत रहेगा। तो बस लगातार आप देख रहे हैं बस इसी तरह इसे चलाते रहना है। थोड़ा इसे गाढ़ा कर लें अच्छे से और इसमें किसी तरह की गुठलियां ना बचे, बस इसी तरह आप इसे लगातार चलाते रहें। तो देख रहे हैं यहाँ पे धीरे-धीरे गाढ़ा होने लग गया है। इसमें आपको जो क्वांटिटी का ध्यान रखना है वो एकदम अच्छे से मैं मेज़र करना है। जैसे अगर मैं दो कप यहाँ पे Milk powder लूँगी तो उसमें लगभग आधा cup plus one fourth cup milk जाएगा। तो उसके हिसाब से आप क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं, बट एक मेज़रमेंट जो है आपने वही रखना है। अगर आपके पास कप्स नहीं हैं तो आप परचेज़ भी कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अपना लिंक दे दूँगी, वहाँ से आप परचेज़ कर सकते हैं। नहीं तो आप आप एक कटोरी रख लीजिए मेज़रमेंट के लिए, उसी कटोरी से ही आप जैसे अगर दो कप दूध ले रही हैं तो उसी हिसाब से ही आप milk powder जो है वो चार कप इस तरह से आप चार कटोरी इस तरह से आप मेज़र कर सकती हैं। तो देखिए एक बार नीचे से घी छोड़ने लगा है, पैन से एकदम घी छूटने लगा है, इसका मतलब ये मिक्सचर बनकर तैयार है। तो आपको पता ही है कि बाहर से हम अभी कुछ भी नहीं लेके आ रहे हैं इस टाइम में, तो घर पर ये मावा बनकर तैयार है। तो इसके मैं तीन पोर्शन कर रही हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग जितने आपको फ्लेवर बनाने हैं आप बना सकते हैं। मैं यहाँ आपको तीन फ्लेवर बनाकर दिखाऊंगी। यहाँ पे मैंने केसर को भिगो के रख दिया था दूध में, और वही वाला दूध मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर लें, इसे एक तो कलर भी आएगा और केसर का अच्छा टेस्ट भी आएगा। अगर आप इसमें इलायची पाउडर या फिर नारियल का बुरादा डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। तो स्टफिंग के लिए मैंने कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट लिए हैं और उसमें थोड़ा सा मैं डाल रही हूँ नारियल का बुरादा। तो इस तरह का मैंने एक मोल्ड ले लिया है। अगर आपके पास मोल्ड नहीं भी है तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में मैंने दिखाया है कि आप घर पे किस तरह से हाथों से ही मोदक बना सकते हैं और कैसे एकदम मार्केट जैसी शेप आएगी। तो देखिए यहाँ पे जो स्टफिंग मैंने केसर वाले मिक्सचर की रखी थी, बस उसी की स्टफिंग से मैं इस मोल्ड को फिल कर लूँगी। इस तरह से आपको दबा दबा कर प्रेस कर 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 इसे भरना है और इसके अंदर जो स्टफिंग भरी है वो भी आप देख लीजिए। बस इसी तरह से इसे कवर कर देंगे फिर से। तो आपको ये ध्यान रखना है कि इसे अच्छे से प्रेस करें ताकि जो शेप है मोदक की वो अच्छे से होल्ड कर ले, इस मोल्ड की जो शेप है। तो आप देख रहे हैं कितने अच्छे मोदक बन के तैयार हुए हैं, शेप काफ़ी अच्छी बनी है इनकी और ये खाने में भी उतने ही यमी है। तो अभी आपको मैं दूसरा वर्जन दिखा देती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है रोज़ शरबत। आप अगर यहाँ पे कलर यूज़ करना चाहते हैं या फिर रोज़ एसेंस यूज़ करना चाहते हैं या केवड़ा यूज़ करना चाहते हैं, वो सब आपके ऊपर है, या स्ट्रॉबेरी भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कलर इतना ज़्यादा नहीं था तो मैंने थोड़ा सा जो आर्टिफिशियल कलर होता है, फूड कलर, वो मैंने ऐड कर दिया है पिंक कलर करने के लिए। और यहाँ पे मैंने लिया है गुलकंद। तो थोड़ा सा रोज़ शरबत और गुलकंद की इसके अंदर स्टफिंग जाएगी। फिर से सेम वही प्रोसेस करना है आपको। जो मिक्सचर है मोदक का वो हमने भर लिया है अच्छे से मोल्ड में और फिर स्टफिंग को फिल कर दिया है। गुलकंद के अंदर आप और भी कुछ चीज़ें ऐड कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं बस इसी तरह से आपने सारे मोदक बनाकर तैयार करने हैं। इसकी शेप भी काफ़ी अच्छी आ रही है।
तो आपको ये ध्यान रखना है कि बहुत ही हल्के हाथों से इन मोदक को निकालना है, बहुत ज़्यादा प्रेस ना करें। बहुत ज़्यादा प्रेस करने से क्या होगा कि ये टूट भी सकते हैं। तो अब मैंने जो तीसरा लिया है वो वेरिएंट है चॉकलेट का। तो यहाँ पे मैंने नॉर्मल कोको पाउडर लिया है जो अनस्वीटन है। आप यहाँ पे चॉकलेट भी डाल सकते हैं मेल्ट करके, जो डेयरी मिल्क आती है मार्केट से, या फिर आपके पास में चॉकलेट सिरप है वो भी ऐड कर सकते हैं, या नॉर्मल कोकोआ पाउडर जो आता है वो भी ऐड कर सकते हैं। ये सब आपके ऊपर है कि आपको कौन सा फ्ले, फ्लेवर ऐड करना है। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मैंने इसे फ्रिज में रख दिया था, इसीलिए ये काफ़ी अच्छा जम चुका है, काफ़ी हार्ड हो चुका था ये। अगर आपको लग रहा है कि आपका मिक्सचर भी बहुत पतला हो रहा है, आप मोदक नहीं बना रहे हैं पा रहे हैं, तो उसे थोड़ी देर फ्रिज के अंदर रख दें। उससे क्या होगा, थोड़ा हार्ड हो जाएगा, उसके बाद आप मोदक अच्छे से बना पाएंगे। तो बस इसी तरह फिर से आपने इसे मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स करने के बाद में चॉकलेट जो है इसमें मिक्स हो जाएगी। और अंदर मिक्सचर के लिए मैंने ये ले लिए हैं यहाँ पे छोटे हुए छोटे छोटे टुकड़े काजू के, और साथ में ही मैंने वाइट चॉकलेट को भी छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। तो सेम बस इसी तरह ये भी प्रोसेसर आपने सेम मोदक बनाने का रखना है। स्टफिंग सेम फिल कर देनी है और इसी तरह प्रेस कर कर आपने मोदक बनाने हैं। प्रेस कर कर आप मोदक बनाएंगे तो शेप काफ़ी अच्छी आएगी। तो इसी तरह की वीडियो हमारे चैनल पे आती रहती है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल बटन को प्रेस करना ना भूलें। इससे आप कोई भी वीडियो मिस नहीं कर पाएंगे और कोई अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो अभी मैं आपको दिखा रही हूँ कि आप हाथ से मोदक कैसे बनाएं। तो देखिए बस इसी तरह आपने मोदक लेना है। मोदक का जो मिक्सचर हमने तैयार किया था इसे अच्छे से मिक्स हाथ पे फ्लैट कर लेना है और अंदर जो भी स्टफिंग आपने भरनी है उसे फिल करके आप इस तरह से इसे शेप देते रहें। आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो स्टफिंग फिल करेंगे वो बहुत ज़्यादा ना भरें, थोड़ी कम रखें क्योंकि उससे मोदक की शेप ख़राब हो सकती है। तो देख रहे हैं बस इसी तरह आपने हाथों से गोल गोल घुमाते हुए इसे शेप देनी है। और इसको डिज़ाइन देने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करेंगे फोक का। आप यूज़ कर सकते हैं अगर आपके पास टूथपिक है या फिर स्पून के बैक साइड का भी यूज़ कर सकते हैं। आप अपने अकॉर्डिंग जैसे आपको सही लगे आप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे फोक का यूज़ किया है। बस इसी तरह से शेप देनी है। तो आप देख रहे हैं कितनी अच्छी मोदक की शेप बनी है। आप घर पर बिना मोल्ड के भी अच्छे सा मोदक बना सकते हैं। सो, इसी तरह आप भी गणेश जी के लिए मोदक बनाइए और मुझे ज़रूर बताइए कि आपने कौन सा वेरिएंट इसमें ट्राई किया, कौन सा फ्लेवर आपको अच्छा लगता है। कमेंट बॉक्स में हमें बताना ना भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए और Ganesh chaturthi पर मोदक बनाते रहिए। धन्यवाद।